TGT-VGT विसाय का combination का आधार क्या है? देखें, मैं बहुत आसानी से आपको समझाता हूँ, जिससे आपकी परिशानिया दूर हो जाएं, आप समझेजे. TGT-VGT विसाय का combination जब भी आप देखें, तो आप ये दिमाग में रखें कि high school इस्तर के जो आपकी विसाय थे, वो क्य कान दीजे. भासा में सबसे पहले हिंदी की बात कर लिए. अगर भासा, देखें, TGT को हम लोग क्या कहते हैं, बताइए, TGT जो है, TGT और PGT, प्रिवक्ता है. ठीक है, TGT को हम लोग देखते हैं, कि इसनातक में अगर आपको हिंदी से TGT देना है, तो प्रिशिक्षित में रहा हो, चाहे वो second year में रहा हो, और चाहे वो final में रहा हो. मतलब, हिंदी तो होना ही चाहिए, हिंदी के साथ संस्कृत भी होना चाहिए, चाहे वो combination आपका एक ही साल रहा हो, first year में भी रहा हो, लेकिन हिंदी विसाइक अगर आपको TGT का ध्यापक बनना है, प्रिशि माल लिजेगा, या अगर आपको TGT में हैं, तो intermediate में, अब ये नया बदलाओ है, जो मैं बदलाओ की बात कर रहा हूँ, अगर माल लिजे यहाँ पर graduation में आपका हिंदी है, लेकिन आपका संस्कृत साथ में नहीं है, तो intermediate में अधी अधी आपका संस्कृत रहा है, तो भी आप इस combination को पालेगे, तो फिर सुन लिजे, हिंदी के अध्यापक बनने के लिए, चुकि हिंदी संस्कृत से निकली है, हिंदी का अध्यापक बनने के लिए, इस नातक में आपका हिंदी होना चाहिए, हिंदी के साथ कम से कम एक वर्स आपका संस्कृत भी होना चाहिए, ह PGT के अध्यापक बन सकते हैं. PGT वाले भी ध्यान देंगे बेटा. PGT अगर आप हिंदी से देना चाहते हैं, तो हिंदी से PG तो होना ही चाहिए, लेकिन BA में एक वर्स संस्कृत आपका होना अनवार है. अगर आप PGT भी दे रहे हैं, PGT भी दे रहे हैं, तो PGT में भी आपको PG PGT में हिंदी तो होना ही चाहिए, लेकिन BA में संस्कृत आपका एक विशय के रूप में होना अनवार है, इतना बेटा आपको यहां पर ध्यान दखना है. ये बात किलियर हो गई, तो हिंदी में तो आप कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं विशयवार बता देता हूँ. दूसर करा सकते हैं, ठीक है? और ये WhatsApp नमर है, इस पर entry subject लिखके आप भी दीजे, description में telegram है, उसको चुन लीजे, जोएन कर लीजे, और ये हमारे बेच की विशयषता है. और मैं इतने आतम विश्वास से इसलिए भी दहारता हूँ, है ना? क्योंकि मुझे अपनी टीम पर पूरा भरोसा है, मैं डंके की चोट पर कह सकता हूँ, इतनी दक्ष टीम कहीं नहीं है. आप महसूस करेंगे इसको है, और जितना हम लोगों ने कहा है, उतना हमेसा किया है, इसलिए मुझे ये कहने में कोई दिक्कत नहीं, कि मैं जो एक सब्द कह रहा हूँ, वो अच्छर सा सब् होगा, ये वेरा आप से वादा रहा है, और जो है, आप सभी लोगों को अनंत सुखकामना है, और भी जो आपके प्रुष्ण होंगे, आप भेज दीजेगा, तीन-चार दिन बाद में फिर एक सारे प्रुष्णों का सेट बना के लाइब करके, आप लोगों को कोशिस करू हो चुका है, आप अपनी तैयारी करिए है, थैंक्यू सो मच, लव यू आल, आप सभी से अपार इसनी और प्रेम है, मुझे पूरी आसा है, कि अगले तीन से चार दिनों में आप सभी लोग संस्थान से जुड़ जाएंगे, फीस ज्यादा नहीं है, फीस ज्यादा नहीं ह है, एक बार नेने लीजिए, देखिए, इतना किस्मत बदल जाए तो, बताते हैं, थैंक्यू सो मच, लव यू आल, आज मेरी तरफ से इतना है, नमस्त,